Hello friends, my name is Taj Tamboli and welcome to my YouTube channel Soft Tech for You. आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले ट्वेल्थ स्टैंडर्ड Maharashtra board का जो IT Subject है, इस IT Subject में जो JavaScript की सेवन नंबर एसओपी हम लोग को दी गई है, इस सेवन नंबर एसओपी को हम लोग प्रैक्टिकली कैसे सॉल्व करेंगे ये आज के इस वीडियो में हम लोग स्टेप बाय स्टेप सीखने वाले हैं। तो जैसे स्क्रीन के ऊपर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, हम लोग इन JavaScript की सेवन नंबर एसओपी का क्वेश्चन यहाँ पे ओपन किया हुआ है। इस क्वेश्चन में हम लोग को दिया गया है write a JavaScript function to get difference between two dates in days. तो यहाँ पे हम लोग JavaScript का एक फंक्शन क्रिएट करना है जिसमें हम लोग को टू डेट दिए जाएंगे, उसके डिफरेंस डेज हम लोगों को यहाँ पे कैलकुलेट करना है। उसके लिए हम लोग आगे दिया हुआ है create a page in HTML that contains input box to accept date from user. तो यहाँ पे हम लोग को क्रिएट करना है एचटीएमएल का एक पेज जिसमें यूजर के लिए input box देना है, जिसमें यूजर अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे डेट दे देगा, उस डेट को हम लोग को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद में the input boxes should be use by users to enter their date of birth in the format D D M M Y Y. तो जो भी यहाँ पे input box हम लोग यूजर के लिए दे देंगे उसमें वो अपना एंटर करेंगे date of birth, और जो date of birth का जो फॉर्मेट होगा जो D D dash M M dash Y Y Y Y ये आप लोगों को चाहिए। तो यहाँ पे आप लोग डैश यहाँ पे देना है। उसके बाद में यहाँ पे आप लोग क्लियरली दिया हुआ है do not make use of any drop down boxes. यहाँ पे आप लोग ड्रॉप डाउन बॉक्सेस यूज नहीं करना है। जब यहाँ पे इतना क्लियर आप लोग को दिया हुआ है तो यहाँ पे भी क्लियर करना चाहिए था। डी डी जो दिया हुआ है उसके बाद में डैश आप लोग शो रहे हैं, और यहाँ पे जो एग्जाम्पल दिया हुआ है उसमें आप लोग यहाँ पे स्लैश दिया हुआ है। तो यहाँ पे शायद प्रिंटिंग मिस्टेक है यहाँ पे कि यहाँ पे आप लोग डैश के साथ में आप लोग डेट फॉर्मेट देना है, और यहाँ पे एग्जाम्पल में आप लोगों को स्लैश के साथ डेट दी हुई है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को आगे क्लियर कर दूंगा कि आप लोग अगर डैश यूज करना है आप लोग डैश भी यूज कर सकते हैं, स्लैश यूज करना है आप लोग स्लैश भी यूज कर सकते हैं। आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो भी आप लोग IT Subject टीचर है उस IT Subject टीचर के साथ में आप लोग डिस्कशन कर सकते हैं कि आप लोग यहाँ पे डैश शो करना है कि यहाँ पे स्लैश शो करना है। मैं आप लोगों को दोनों यहाँ पे बता दूंगा कि डैश कैसे शो करेंगे आप लोग, स्लैश कब शो करेंगे, तो यहाँ पे आप लोग समझ जाओगे। उसके बाद में यहाँ पे और एक प्रॉब्लम है, जैसे फर्स्ट डेट आप लोग जो टू डेट दी हुई है इसका आंसर है सिक्सटी सिक्स सही से आ रहा है, लेकिन जो सेकंड डेट है, जैसे आप लोगों को मैं आगे प्रैक्टिकली क्लियर कर दूंगा, ये एक डेट है और ये डेट जो टू डेट आप लोगों को यहाँ पे दी हुई है, इस डेट के अकॉर्डिंग ये जो आंसर आप लोग माइनस थर्टी दिया हुआ है, ये आंसर में यहाँ पे प्रॉब्लम है। तो ये मैं आगे आप लोगों को क्लियर कर दूंगा कि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे शायद प्रिंटिंग मिस्टेक वगैरह हो सकती है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, आप अपना एक प्रोग्राम क्रिएट कर देंगे एचटीएमएल का। तो यहाँ पे हम लोगों ने प्रोग्राम पहले से क्रिएट किया हुआ है, तो यहाँ पे वीएस कोड में हम लोग ये प्रोग्राम क्रिएट कर रहे हैं। आप लोग अपने अकॉर्डिंग यही कोडिंग अगर आप लोग नोटपैड या नोटपैड प्लस प्लस में यूज करोगे तो भी आप लोगों को सेम आउटपुट मिल जाएगा। बाकी JavaScript के एसओपी वन से लेकर सिक्स तक सभी वीडियोस क्रिएट है, आप लोगों को उस वीडियोस की लिंक आप लोगों को आई बटन में मिल जाएंगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक है, तो वहां पे जाके आप लोग देख सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आप लोग क्लियर कर दूं, ये JavaScript का J S S O P seven dot H T M L file हम लोगों ने क्रिएट की हुई, जिसका टाइटल हम लोगों ने दिया हुआ है J S S O P seven. उसके बाद बॉडी टैग में हम लोगों ने यहाँ पे एच टू ये हेडिंग लिया हुआ है और दिया हुआ हेडिंग यहाँ पे डेट डिफरेंस कैलकुलेटर, ये हम लोगों का डेट डिफरेंस कैलकुलेटर है जिसके लिए हम लोग ने यहाँ पे पी टैग यूज किया हुआ है। Enter dates in the format D D M M Y Y, जो आप लोग क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो यहाँ पे यूजर के समझने के लिए D D M M Y Y format में आप लोग को डेट देना है। या फिर जैसे हम लोगों ने यहाँ पे टू इनपुट टैग लिए हुए, डेट वन और डेट टू के लिए यहाँ पे इनपुट टैग में हम लोगों ने टाइप लिया हुआ है टेक्स्ट और आईडी डेट वन दिया हुआ है और प्लेस होल्डर ये एट्रीब्यूट यूज किया हुआ है। यूजर के लिए एक हिंट दी हुई है कि वहाँ पे उसे डेट कौन से फॉर्मेट में चाहिए, तो यहाँ पे D D dash M M dash Y Y ये हम लोगों ने यहाँ पे दिया हुआ है। सेम आप लोग जो सेकंड इनपुट टैग है उसमें सेम हम लोगों ने दिया हुआ है, इनपुट टाइप टेक्स्ट लिया हुआ है, आईडी से भी यहाँ पे डेट टू किया हुआ है और place holder D D M M Y Y ये डैश में हम लोगों ने यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद में बटन टैग हम लोगों ने यूज किया हुआ है और बटन के ऊपर जो नेम हम लोगों को शो करना है तो हम लोगों ने दिया है कैलकुलेट डिफरेंस। और यहाँ पे जो भी आप लोगों का डिफरेंट डेज जो वहाँ पे शो हो जाएंगे उसके लिए पी आई डी रिजल्ट ये दिया हुआ है, ये मैं आगे आप लोगों को क्लियर कर दूंगा। अब यहाँ पे मैं इस प्रोग्राम का आउटपुट आप लोगों को शो कर दूं। जैसे हम लोग यहाँ पे गो लाइव पे क्लिक कर देंगे, गो लाइव पे क्लिक करने के बाद में जो भी डिफॉल्ट ब्राउजर है उसमें ये आउटपुट आप लोग शो होगा। जैसे मैं इसे हाफ स्क्रीन कर देता हूँ और जो आप लोगों का प्रोग्राम इसे भी हम लोग यहाँ पे हाफ स्क्रीन कर देंगे। तो यहाँ पे जैसे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे प्लेस होल्डर में D D M M Y Y ये जो डैश आप लोगों को शो हो रहा है ये हिंट है यूजर के लिए। अगर आप लोग यहाँ पे डैश की जगह पे अगर यहाँ पे स्लैश दोगे तो यहाँ पे कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आप लोग को स्लैश शो होगा। तो यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग चेंज कर देना। ये तो हुआ प्लेस होल्डर हिंट वाला पार्ट, लेकिन जो प्रोग्राम में आप लोग को यहाँ पे टाइप करनी डेट उसका मैं आगे आप लोग क्लियर कर दूंगा। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक फंक्शन क्रिएट कर देंगे। जैसे हम लोग क्वेश्चन में दिया हुआ है कि यहाँ पे आप लोगों को JavaScript यूज करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्वेश्चन में देख सकते हैं कि JavaScript फंक्शन यूज करना है, तो यहाँ पे हम लोग एक फंक्शन क्रिएट कर देंगे जिसके लिए यहाँ पे स्क्रिप्ट ये टैग ले लेंगे, स्क्रिप्ट ये टैग ले लेंगे और स्क्रिप्ट टैग के बिटवीन यहाँ पे हम लोगों ने फंक्शन क्रिएट किया हुआ है, तो डायरेक्ट मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ उस फंक्शन को और यहाँ पे मैं इसे आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ इस फंक्शन में हम लोगों ने क्या किया हुआ है। तो फर्स्ट फंक्शन क्रिएट किया हुआ है डेट डिफरेंस इन डेज, ये फंक्शन नेम है हम लोगों का, आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो भी फंक्शन चाहिए आप लोग दे सकते हैं। उसके बाद में डेट वन कॉमा डेट टू ये आर्ग्यूमेंट्स हम लोगों ने टू इसके अंदर दिए हुए। अब यहाँ पे ओपन कर ले से ये क्लोज कर ले, इस फंक्शन के अंदर हम लोगों ने यहाँ पे जैसे टू वेरिएबल क्रिएट किए, डेट पार्ट्स वन और डेट पार्ट्स टू, वेयर ये कीवर्ड है और date parts one date parts two ये हम लोगों का वेरिएबल नेम है, equal to date one dot split, मतलब ये डेट वन जो यहाँ पे आर्गुमेंट दिया हुआ है तो यहाँ पे डेट वन डॉट स्प्लिट, उसे स्प्लिट आप लोग किससे करना है, डैश से करना है तो आप लोग डैश दे दोगे, अगर आप लोग स्लैश से करना है तो आप लोग यहाँ पे स्लैश दे दोगे। तो यहाँ पे आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे जो भी आप लोगों का आउटपुट है, जैसे मैं हम लोगों को यहाँ पे आ जाता हूँ, जो आप लोग यहाँ पे डेट टाइप कर दोगे, आप लोगों को स्लैश में चाहिए फिर आप लोगों को डैश में चाहिए। जैसे अभी यहाँ पे स्लैश शो हो रहा है, जैसे हम लोग ने यहाँ पे डैश किया हुआ है, जैसे मैं सेव करना रह गया है, जैसे मैं यहाँ पे कंट्रोल एस कर देता हूँ और फिर मैं आप लोगों का आउटपुट बता देता हूँ, तो यहाँ पे डैश शो हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग डैश चाहिए जो भी, ये तो आप लोग हिंट समझ गए। और अगर आप लोग यहाँ पे जो डेट आप लोग दोगे यूजर के लिए, आप लोग डैश में जाए तो डैश लो और अगर स्लैश में जाए तो यहाँ पे आप लोग स्लैश दे दोगे। तो ये हुआ डेट पार्ट्स वन का और डेट पार्ट्स टू का, जो भी डेट होंगी ये स्लैश में जो भी दोगे डेट मंथ ईयर, तो यहाँ पे date parts one date parts two इस वेरिएबल के अंदर ये स्टोर हो जाएगा। उसके बाद में हम लोगों ने और टू वेरिएबल क्रिएट किए हुए, वेयर एक कीवर्ड है डी वन डी टू।
ये वेरिएबल हम लोगों ने क्रिएट किए, जिसके लिए हम लोग यहाँ पे न्यू ऑब्जेक्ट क्रिएट किया हुआ है। तो इक्वल टू न्यू डेट ये हम लोग का ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे दिया डेट पार्ट्स वन, जो भी डेट पार्ट्स वन होंगे उसको हम लोगों ने स्क्वायर ब्रैकेट में टू दिया हुआ है, डेट पार्ट्स वन इसे वन दिया हुआ है। ये मंथ है, अब मंथ में यहाँ पे हम लोग माइनस वन कर देंगे कि जनवरी यहाँ पे जीरो से स्टार्ट होगा, तो यहाँ पे जो भी मंथ है माइनस वन करना है, उसका डेट पार्ट्स वन को यहाँ पे हम लोगों ने जीरो किया हुआ है। तो यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग नंबर थोड़ा ध्यान देना, टू है, फिर वन माइनस वन यहाँ पे दिया हुआ है, वन स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर है और बाहर माइनस वन हम लोगों ने दिया हुआ है और यहाँ पे जीरो दिया हुआ है। और डी टू के लिए भी हम लोगों ने सेम यहाँ पे दिया हुआ है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। उसके बाद में हम लोगों ने और एक वेरिएबल क्रिएट किए जिसमें हम लोगों ने दिए वेयर ये कीवर्ड यूज किए और डिफरेंस इन टाइम ये वेरिएबल नेम दिए, इक्वल टू डी टू जो होगा डी टू गेट टाइम में से माइनस करना है डी वन गेट टाइम, तो यहाँ पे जो भी इसकी वैल्यू आ जाएंगे ये डिफरेंस इन टाइम इस वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएंगे। उसके बाद में वेरिएबल हम लोग और एक क्रिएट कर देंगे जिसको यहाँ पे हम लोगों ने दिया डिफरेंस इन डेज, ये डिफरेंस इन टाइम है, डिफरेंस इन डेज है। अब डेज में हम लोगों को आंसर चाहिए तो यहाँ पे equal to difference in time ये वेरिएबल यहाँ पे हम लोग दे देंगे और स्लैश अब यहाँ पे दिए 1000 मल्टीप्लाई 3600 मल्टीप्लाई 24। अब ये क्या है तो मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं, 24 तो आप लोग समझ जाओगे, जैसे मैं 1000 के बारे में यहाँ पे क्लियर कर दूं, 1000 मतलब यहाँ पे दिया है वन सेकंड, मतलब 1000 ये मिली सेकंड है और 1000 milli second equal to one second बनता है। उसके बाद में यहाँ पे आप लोगों को 3600 शो होगा, तो 3600 इसका मतलब क्या ये वन आवर होता है, 3600 सेकंड्स इक्वल टू ये वन आवर हुआ और 24 मतलब क्या 24 आवर्स इक्वल टू ये वन डे होता है। तो यहाँ पे जो भी इसका ये मल्टीप्लाई किया जाएगा और जो भी यहाँ पे जो टाइमिंग है, जो आप लोगों का डिफरेंस इन टाइम है, इससे इसको मतलब यहाँ पे डिवाइड किया जाएगा। तो जो भी आंसर यहाँ पे होगा, जो भी वैल्यू स्टोर होंगी, ये डिफरेंस इन डेज इस वेरिएबल में स्टोर होंगी और यहाँ पे रिटर्न करेंगे हम लोग डिफरेंस इन डेज, मतलब इस वेरिएबल को हम लोग यहाँ पे रिटर्न कर देंगे। तो यहाँ पे ये एक फंक्शन हम लोगों का क्रिएट। अब हम लोग अपने वेब पेज के ऊपर जो भी डेट हम लोग देंगे उसके अकॉर्डिंग आंसर आना चाहिए। तो यहाँ पे हम लोगों ने और एक फंक्शन यूज किया हुआ है, तो यहाँ पे हम लोग एंटर कर देंगे और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल वी पेस्ट किया। अब मैं इसे आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ। अब जैसे यहाँ पे रेड ब्रैकेट, यहाँ पे क्लोज ब्रैकेट ये रहेगा, यहाँ पे क्लोज ब्रैकेट में दे देता हूँ। तो यहाँ पे ये आप लोगों को सही से ये फंक्शन का जो ओपन ब्रैकेट यहाँ पे ये क्लोज यहाँ पे हुआ और ये सेकंड फंक्शन का ओपन ब्रैकेट यहाँ पे करली शो होगा, ये यहाँ पे क्लोज ब्रैकेट आप लोग करली शो हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं आप लोग क्लियर कर दूं, यहाँ पे वेयर हम लोगों ने टू वेरिएबल क्रिएट किए, यहाँ पे डेट वन डेट टू, ये वेरिएबल हम लोगों ने क्रिएट किए equal to document dot get element by ID date one. अब डेट वन जो हम लोगों ने यहाँ पे जो भी यूजर डेट वन जो आईडी है, डेट वन ये आईडी हम लोगों ने यहाँ पे दी हुई, यूजर जो भी डेट दे देगा वो डेट हम लोग यहाँ पे कैच कर लेंगे, मतलब गेट एलिमेंट बाय आईडी यहाँ पे इसे हम लोग ले लेंगे और डेट वन में इसे स्टोर कर देंगे जो भी उसकी वैल्यू होंगी। उसके अंदर डेट टू जैसे document dot get element by ID date two dot value date two मतलब जो सेकंड टेक्स्ट बॉक्स में जो भी डेट दी जाएंगी उसे हम लोग यहाँ पे इस डेट टू इस वेरिएबल में स्टोर कर देंगे। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे इफ कंडीशन यूज कर देंगे। तो यहाँ पे हम लोग ने कंडीशन यूज की हुई इफ Date one ampersand ampersand date two. अगर यहाँ पे डेट वन डेट टू अगर आप लोगों ने सही से दिए तो यहाँ पे क्या मैसेज हम लोग को प्रिंट होना चाहिए, तो यहाँ पे ओपन कर ले से क्लोज कर ले। जैसे हम लोग यहाँ पे समझने के लिए मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। तो देखो आप लोग यहाँ पे आप लोग इफ कंडीशन, मतलब ये कंडीशन अगर आप लोग की ट्रू है तो यहाँ पे एक वेरिएबल हम लोगों ने क्रिएट किया हुआ है डी आई डबल एफ नाम का डिफरेंस के लिए, equal to date difference in days. अब ये जो आप लोगों को जो फंक्शन यहाँ पे शो हो जाएगा, जैसे आप लोग ये देख सकते हैं डेट डिफरेंस इन डेज, तो ये फंक्शन नेम आप लोग देना है। ब्रैकेट में जो आर्ग्यूमेंट्स आप लोगों ने दिए डेट वन डेट टू, जो यहाँ पे आप लोग शो रहे date one comma date two, ये हम लोगों ने दिए, क्लोज ब्रैकेट और यहाँ पे सेमी कॉलन दिए। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे प्रिंट करेंगे document dot get element by ID. अब जो document dot get element by ID जो रिजल्ट हम लोग यहाँ पे शो रहा है, जो पैराग्राफ के लिए हम लोगों ने आईडी क्रिएट किए थे यहाँ पे रिजल्ट, तो रिजल्ट मतलब वहां पे वो प्रिंट हो जाएगा। Dot inner text equal to difference, difference से टेक्स्ट होगा और जो भी डिफरेंट मतलब यहाँ पे डिफरेंट जो डेट होंगे आप लोग डे वन डे टू के बीच में, तो वहाँ पे नंबर एक शो हो जाएंगे, जो भी डिफरेंट डेज का जो नंबर होगा वो शो होगा और डेज ये प्रिंट हो जाएगा। जैसे मैं आगे आप लोग प्रैक्टिकली इसे आउटपुट में बता दूंगा। और अगर यहाँ पे आप लोगों ने डेट अगर गलत टाइप किए या जो भी फॉर्मेट सही से नहीं दिए तो एल्स वाला पार्ट मतलब यहाँ पे आप लोग मैसेज होगा अलर्ट में होगा कि please enter both dates in the format D D M M Y Y, ये फॉर्मेट में आप लोगों को देना है। तो यहाँ पे मैं आप इस प्रोग्राम को आप लोगों को रन करके क्लियर कर दूं कि इसका आउटपुट क्या शो हो रहा है हम लोगों को। जो हम लोग क्वेश्चन में एग्जाम्पल दिया हुआ है, जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये एग्जाम्पल दिया हुआ है, यही डेट हम लोग ले लेंगे और उसके अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को आउटपुट बता देता हूँ। जैसे हम लोगों को ये प्रोग्राम यहाँ पे शो है, पहले तो इस प्रोग्राम में जो भी हम लोगों ने फंक्शन यहाँ पे दिए ये सब कुछ पहले कंट्रोल एस सेव कर देंगे और फिर हम लोग यहाँ पे अपने आउटपुट में आ जाएंगे। और यहाँ पे हम लोग जो क्वेश्चन में हम लोग को डेट दिए उसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे डेट देंगे। फर्स्ट हम लोग को दिया है फोर टू नाइनटीन, तो यहाँ पे हम लोग दे देंगे जीरो फोर, अब यहाँ पे दे देंगे dash zero two dash two thousand nineteen, ये दे दिए डेट फर्स्ट वाली। सेकंड डेट क्या है इलेवन फोर नाइनटीन, तो यहाँ पे हम लोग दे देंगे second date eleven dash zero four dash two thousand nineteen. ये हम लोग ने फर्स्ट डेट दे दिए, सही से सेकंड डेट दे दी। अब जैसे कैलकुलेट डिफरेंस में हम लोग क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग देखोगे कि यहाँ पे ये मैसेज शो नहीं हो रहा है आप लोगों की डिफरेंस कितने डेज का। तो यहाँ पे हुआ क्या है कि बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद में हम लोगों का फंक्शन रन होना चाहिए। अब हम लोगों ने दो फंक्शन क्रिएट किए, ये डेट डिफरेंस इन डेज है और कैलकुलेट डिफरेंस ये भी फंक्शन हम लोगों ने क्रिएट किया हुआ है। तो हम लोग कौन सा फंक्शन रन होना चाहिए जब इस बटन पे क्लिक किए तो, तो हम लोगों का ये वाला फंक्शन रन होना चाहिए, कैलकुलेट डिफरेंस। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो बटन हम लोगों ने यूज किया हुआ है ये first tag button start tag बोला जाता है इसे, तो यहाँ पे हम लोग ऑन क्लिक ये यूज कर देंगे और यहाँ पे ऑन क्लिक में हम लोग जो भी फंक्शन हम लोगों ने यहाँ पे ये दिया हुआ है इस फंक्शन को हम लोग यहाँ पे सिलेक्ट करके कंट्रोल सी कॉपी कर देंगे और यहाँ पे ऑन क्लिक में इसे यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद कंट्रोल एस कर देंगे और यहाँ पे जो हम लोग प्रोग्राम का आउटपुट यहाँ पे से हम लोग ओपन कर देंगे। ओपन करने के बाद में फिर से हम लोग डेट दे देंगे। अब जो डेट हम लोग दिए थे जैसे यहाँ पे स्टोर हुई है कि जो डेट चाहिए थी हम लोग फर्स्ट यहाँ पे फोर टू टू चाहिए था और सेकंड डेट हम लोगों को 11 फोर 2019 चाहिए था। ये हम लोगों ने डेट यहाँ पे लिए। अब जैसे हम लोग कैलकुलेट डिफरेंस पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डिफरेंस 66 डेज ये यहाँ पे आप लोगों को शो हो जाएगा। जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 66 डेज शो हो जाएगा। आप बोलेंगे यहाँ पे सिर्फ 66 डेज शो हो रहा है, यहाँ पे हम लोग टेक्स्ट नहीं चाहिए था। अगर आप लोग टेक्स्ट नहीं चाहिए, डिफरेंस जो ये शो हो रहा है तो यहाँ पे इसे हम लोग रिमूव कर देंगे। रिमूव करने के बाद में यहाँ पे जो डेज शो हो रहा है इसे भी हम लोग यहाँ पे रिमूव कर देंगे। अब यहाँ पे आप लोग क्या करेंगे, जो सिंगल कोट है यहाँ से सिंगल कोट में आप लोगों को डॉलर ये डिफ जो आप लोगों ने वेरिएबल दिया हुआ है इसे हम लोग रख देंगे। अब यहाँ पे कंट्रोल एस कर देंगे और फिर से हम लोग अपने प्रोग्राम में आ जाएंगे। जो आउटपुट हम लोग यहाँ पे, यहाँ पे फिर से हम लोग डेट ले लेंगे, जो हम लोग फर्स्ट डेट फोर टू 2019 चाहिए और सेकंड डेट 11 फोर 2019 चाहिए। और जैसे कैलकुलेट डिफरेंस पे क्लिक करेंगे तो सिर्फ 66 ये आंसर आप लोगों को शो हो जाएगा जो आप लोगों को यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद में जो सेकंड डेट हुई है जहाँ पे प्रॉब्लम है आप लोगों को यहाँ पे स्टार्टिंग क्वेश्चन रीड करते बताया हुआ है कि यहाँ पे वन वन टू थाउजेंड ट्वेंटी, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट जो डेट है हम लोग जैसे इसे रिफ्रेश कर देते हैं हम लोग, और यहाँ पे वन वन ले लेंगे, मतलब यहाँ पे zero one dash zero one dash अब टू थाउजेंड ट्वेंटी यहाँ पे दिया हुआ है। सेकंड डेट जो दी हुई थर्टी फर्स्ट वन टू थाउजेंड नाइनटीन, तो यहाँ पे हम लोग दे देंगे फर्स्ट थर्टी फर्स्ट जीरो वन और यहाँ पे दिए 2019। अब यहाँ पे डेट हम लोगों ने सही से दी है, जो डेट हम लोग क्वेश्चन में दी हुई सेम डेट मैंने यहाँ पे टाइप की हुई। अब जैसे कैलकुलेट डिफरेंस पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे माइनस थ्री थ्री फाइव आ रहा है और जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं माइनस थर्टी दिया हुआ है। तो यहाँ पे शायद प्रिंटिंग मिस्टेक या कुछ हुआ है, तो यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग भी चेक करना कि आप लोगों का भी सेम आउटपुट ऐसे ही आ रहा है क्या। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं, जैसे यहाँ पे 2020 है, अगर यहाँ पे हम लोग 2019 कर देते, जैसे यहाँ पे 2019 और कर देंगे और यहाँ पे कैलकुलेट कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते 30 आंसर आप लोगों को परफेक्ट आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे माइनस दिया हुआ है और यहाँ पे माइनस नहीं है। तो यहाँ पे ये कुछ चेंजेस है जो मैं अपने अकॉर्डिंग आप लोगों को बता रहा हूँ। बाकी आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो प्रोग्राम मैंने आप लोगों को दिया हुआ है ये प्रोग्राम आप लोग एक बार चेक करना। आप लोग यहाँ पे जो दिया हुआ है, जैसे मैंने आप लोग क्लियर किया कि जो भी आप लोगों का आउटपुट है जिसमें आप लोग डैश चाहिए आप लोग डैश ले सकते हैं, या आप लोगों को स्लैश चाहिए आप लोग स्लैश ले सकते हैं। ये मैंने आप लोग यहाँ पे क्लियर किया, इसकी मदद से आप लोग यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही था। मुझे ये JavaScript के 7 नंबर एसओपी को हम लोग प्रैक्टिकली कैसे सॉल्व करेंगे ये मुझे आप लोगों को बताना था, जो मैंने आज के इस वीडियो में आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है। लेकिन फिर भी अगर आप लोग जो भी क्वेश्चन होंगे या फिर जो भी डाउट्स होंगे आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।